आप सभी का स्वागत है jyotish Urja में। आप जानते हैं कि झाड़ू से कई ऐसे उपाय किए जाते हैं जो आपके जीवन में परिवर्तन कर सकते हैं। झाड़ू सुनने में बहुत ही अजीब बात लगती है, पर झाड़ू के साथ जुड़े हुए कुछ शकुन अपशकुन आप लोगों के जीवन में परिवर्तन वाकई में कर सकते हैं। इसके लिए आज की वीडियो में आपको सारी जानकारी मैं देने की कोशिश करूंगी ताकि आप झाड़ू के बारे में जान सकें। दीपावली का अवसर आने वाला है और दीपावली की पूजा में झाड़ू का इस्तेमाल भी किया जाता है। दीपोत्सव का ये पर्व पूरे पाँच दिन तक चलता है, जिसकी शुरुआत धनतेरस के दिन से की जाती है और भाई दूज के दिन इसका समापन किया जाता है। दीपावली हिंदू धर्म का बहुत मुख्य त्यौहार माना गया है और इस दिन शुभ मुहूर्त में धन की देवी माँ लक्ष्मी और विघ्नहर्ता भगवान गणेश की पूजा की जाती है। मान्यता है कि यदि दिवाली के दिन विधि विधान से माँ लक्ष्मी और गणेश की पूजा की जाए तो जीवन में सुख समृद्धि और धन धान्य आता है और माँ लक्ष्मी का वास होता है। ज्योतिष में दिवाली पर पूजा के अलावा कुछ और उपाय भी किए जाते हैं, जिसमें से झाड़ू का उपाय बहुत लाभकारी माना गया है। आप भी इन झाड़ू के उपायों को अपनाकर ज़रूर देखें और अपने जीवन में परिवर्तन करने की कोशिश ज़रूर करें। झाड़ू को ऐसा माना जाता है कि ये हमारे घर की दरिद्रता को घर से बाहर निकालती है, इसीलिए इसे माँ लक्ष्मी का रूप भी माना गया है, इसीलिए पूजा में इसका इस्तेमाल भी किया जाता है। दीपावली के दिन से झाड़ू का इस्तेमाल शुरू किया जा सकता है, परंतु इसको खरीदना धनतेरस के दिन चाहिए। जब आप धनतेरस का सामान लेकर आएँ उस समय पर झाड़ू खरीद कर लाना बहुत ही लाभकारी माना गया है। इससे घर में सुख समृद्धि बनी रहती है। नए झाड़ू के खरीदने पर पुराने झाड़ू को फेंक नहीं देना चाहिए, बल्कि इससे भी धनतेरस के कुछ उपाय किए जाते हैं जिससे माँ लक्ष्मी की कृपा हमेशा बनी रहती है। धनतेरस के दिन पुराने झाड़ू को फेंकने की बजाय आप एक उपाय कर सकते हैं। पुराने झाड़ू में काला धागा बांधकर उसे ऐसी जगह पर रख दें जहां किसी बाहरी व्यक्ति की नज़र उस पर ना पड़े। इससे आपके घर की सारी नकारात्मकता खत्म हो जाएगी। इससे नकारात्मकता आपके घर में प्रवेश नहीं कर पाएगी। तो ये उपाय बहुत ही कारगर है। इस उपाय को करना बहुत ज़रूरी है ताकि आपके घर में किसी तरह की कोई नेगेटिविटी अंदर ही ना आ पाए। इसको करने से बहुत अधिक लाभ होते हैं और सारी जो नेगेटिव एनर्जीज़ हैं वो आपके घर से दूर रहती हैं। धनतेरस पर नई झाड़ू की खरीदारी की है तो पुरानी झाड़ू को आप एक और तरीके से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये अगर आप बाहर फेंक देंगे तो आपके लिए माँ लक्ष्मी जो है वो नाराज़ हो सकती हैं, इसलिए धनतेरस के दिन आपको पुरानी झाड़ू नहीं फेंकनी है। आप किसी और दिन जब झाड़ू टूट जाए या झाड़ू बिखर जाए उसके बाद उसे फेंक सकते हैं, क्योंकि उसे दरिद्रता का रूप माना जाता है। तो ऐसे में धनतेरस के दिन बिल्कुल भी आप झाड़ू को घर से बाहर ना निकालें।
आर्थिक दिक्कतों को दूर करने के लिए आप धनतेरस के दिन तीन झाड़ू खरीद कर लाएं और इसे किसी मंदिर में चुपचाप रखकर आ जाएं। ऐसा करने से धन से संबंधित दिक्कतें दूर हो जाती हैं। तो इस प्रकार से भी झाड़ू से कई उपाय किए जाते हैं, कई totke किए जाते हैं। दीपावली के दिन पूरे घर की साफ सफाई नई झाड़ू से ही करनी चाहिए। इस्तेमाल के बाद इस झाड़ू को कहीं छुपा कर रख दें जहां लोगों की नज़र ना जाए। माना जाता है ऐसा करने से घर में माँ लक्ष्मी का आगमन होने लगता है। माँ लक्ष्मी आपके घर में स्थायी निवास कर लेती हैं। झाड़ू को देवी लक्ष्मी का रूप माना जाता है, इसलिए इसे कभी भी जोर से पटकना या फेंकना नहीं चाहिए। जब भी इसका इस्तेमाल करें इसे आप आराम से रख सकते हैं। इसका अनादर करना अच्छा नहीं माना जाता। ऐसा करने से माँ लक्ष्मी रूठ जाती हैं। झाड़ू को कभी भी खड़ा ना रखें, इससे वास्तु दोष लगता है। इसे हमेशा ज़मीन पर लेटा कर रखना चाहिए। झाड़ू को दरवाजे के पीछे छिपा कर रखना चाहिए। इसे कभी ऐसी जगह पर ना रखें जहां ये सामने ही नज़र आती हो। इसका आपको खास ध्यान रखने की ज़रूरत है। झाड़ू के लिए कई और उपाय भी किए जाते हैं जो हमारे तंत्र शास्त्र में बताए गए हैं। इसलिए झाड़ू का महत्व दिवाली और इसके साथ साथ धनतेरस के दिन बहुत ज़्यादा माना जाता है। धनतेरस के समय में कई नई चीज़ें खरीदना शुभ होता है, लेकिन आप कुछ नहीं खरीद पा रहे हैं तो ऐसे में घर में नई झाड़ू खरीद कर ज़रूर लेकर आना चाहिए। इससे माँ लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और उनकी कृपा आप पर हमेशा बनी रहती है। अगर आपका मानसिक तनाव चल रहा है, चिंताएं बहुत ज़्यादा चल रही हैं, आर्थिक परेशानियां चल रही हैं, तो इन सभी में आपको राहत मिलती है। धनतेरस पर सोना चांदी के अलावा बर्तन खरीदना भी शुभ माना जाता है। इसके साथ ही घर में आप कई तरह की नई चीज़ें भी ला सकते हैं, लेकिन यदि इस दिन कुछ भी नहीं खरीद पा रहे तो कम से कम तीन झाड़ू अवश्य लेकर आएं। ये आपकी ज़िंदगी में परिवर्तन करने के लिए काफ़ी हैं। ये झाड़ू आपको सुनने में बहुत अजीब लगेगा, पर ये आपकी लाइफ में बहुत बड़ा चेंज इसलिए कर सकते हैं क्योंकि आपके घर से सारी नेगेटिविटी निकालने के लिए पूरा साल आप इनको इस्तेमाल करेंगे और पूरा साल आप दरिद्रता को घर से बाहर निकाल पाएंगे और नकारात्मक शक्तियां आपके घर से हमेशा दूर रहेंगी। सकारात्मकता का संचार होगा और आपके जीवन में जो घर में सुख समृद्धि है, जिसको आप चाहते हैं कि सुख समृद्धि आपके घर में रहे, वो हमेशा के लिए बरकरार रहेगी। धनतेरस के दिन जब भी झाड़ू को खरीद कर लाएं तो उसे फर्श पर लिटा कर रखें। झाड़ू को बिल्कुल भी खड़ा ना रखें, इसे कोने में छिपा कर भी रखा जा सकता है। झाड़ू को पैर लगाना माना जाता है कि माँ लक्ष्मी का निरादर है, इसलिए ये निरादर आपको कभी नहीं करना चाहिए। हमेशा इस बात का ध्यान रखें। अगर आप कभी भी झाड़ू को छत पर या घर से बाहर रखते हैं तो कहा जाता है ऐसा करने से घर में चोरी होने का भय रहता है, घर में कलह कलेश बढ़ता है। इसलिए आपको ना तो कभी भी झाड़ू को उल्टा रखना चाहिए और ना ही कभी भी घर से बाहर रखना चाहिए। ऐसा करने से घर में दरिद्रता आती है, चोरी होने का भय रहता है, आर्थिक परेशानियां आती हैं और जीवन में हमेशा एक आपको इनसिक्योरिटी बनी रहती है। इसलिए आपको ऐसा कभी नहीं करना चाहिए। ख़ास तौर पर धनतेरस के दिन तो बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए।
झाड़ू को हमेशा विषम संख्या में खरीदना चाहिए, उसे कभी भी सम संख्या में नहीं खरीदना चाहिए। इसलिए या तो आप एक झाड़ू लेकर आएँ या आप तीन झाड़ू खरीद कर लेकर आएँ। इसे कभी भी जोड़े में नहीं लेकर आना चाहिए, यानी कि आप कभी भी झाड़ू खरीदें तो दो की संख्या में ना खरीदें, इसका आपको खास ध्यान रखना चाहिए। झाड़ू को धनतेरस के दिन घर में क्यों लाया जाता है? मत्स्य पुराण के अनुसार झाड़ू को माँ लक्ष्मी का प्रतीक माना जाता है। वहीं बृहद संहिता में झाड़ू को सुख शांति बढ़ाने वाला और दरिद्रता हटाने वाला माना गया है। यही नहीं, मान्यता तो ये भी है कि धनतेरस के दिन अगर घर में नई झाड़ू लाई जाए तो धन संबंधित परेशानियों से हमेशा के लिए राहत मिल जाती है। तो इस प्रकार से मत्स्य पुराण में जो दी गई बातें हैं, हमें उनको ज़रूर अपने जीवन में उतारना चाहिए ताकि हम अपने जीवन में परिवर्तन कर पाएँ। जब भी आप धनतेरस के दिन झाड़ू खरीद कर लाएं तो हमेशा ध्यान रखें कि जब भी आप उसे घर पर लेकर आते हैं, उसकी पूजा अर्चना के बाद आप उस पर एक सफ़ेद धागा बांध दें। सफ़ेद धागा बांधने से माँ लक्ष्मी की कृपा हमेशा बनी रहती है और आर्थिक स्थिरता घर में आने लगती है। ऐसा करने से आपको लाभ कुछ ही दिनों में दिखने लगेगा और इस झाड़ू को आप दीपावली के दिन से इस्तेमाल करना प्रारंभ कर दें। इस तरह से दरिद्रता बाहर जाती रहेगी और आपके घर में आर्थिक स्थिरता आती रहेगी और हर तरफ से सकारात्मकता आपके घर में प्रवेश करेगी। तो ये हैं कुछ ऐसे उपाय जो झाड़ू से संबंधित हैं। आप इन उपायों को आजमा कर देखें, आपको ज़रूर इसका लाभ मिलेगा और आपके जीवन से हमेशा के लिए दरिद्रता बाहर रहेगी और आपके घर में हमेशा सुख समृद्धि आती रहेगी। महालक्ष्मी आप पर हमेशा अपनी कृपा बनाए रखें, हम यही कामना करते हैं। आज के लिए इतना ही। मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में अगले विषय के साथ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक अवश्य करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।